हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम टेंथ जनवरी ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस evs के करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, select from the following the kind of houses that should be made by most of the village people living in the region with heavy rainfall. निम्नलिखित में से चुनिए कि भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में रहने वाले अधिकांश गांव के लोगों द्वारा किस प्रकार के घर बनाए जाते हैं। तो आपका पहले का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ढलवा छतों वाले स्टिल्ट पर मकान, houses on stilt with sloping roofs. आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, name of the lady weight lifter who has won 29 medals in the international events is. अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में 29 पदक जीतने वाली महिला भारोत्तोलक का नाम है। तो आपका दूसरे का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, कर्णम मल्लेश्वरी।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, the pitcher plant that traps and eats frog and insect in found in. वह पौधा जो मेढकों और कीड़ों को फंसाता है और खाता है वह पाया जाता है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मेघालय। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, on your book there is a map of a big city. At the right hand top corner the scale is printed as scale 1 centimetre is equal to 950 metre. If on this map the measured distance between the railway station and the airport is 16.7 centimeter, the actual distance between the between these two places is approximately. आपकी पुस्तक पर एक बड़े शहर का नक्शा है। दाहिने हाथ के शीर्ष कोने पर पैमाने के रूप में मुद्रित किया गया है। पैमाना 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 950 मीटर। यदि इस मानचित्र पर रेलवे स्टेशन और हवाई अड्डे के बीच की दूर बीच की मापी गई दूरी 16.7 सेंटीमीटर है, तो इन दोनों स्थानों के बीच की वास्तविक दूरी लगभग है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, 15.9 किलोमीटर। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, select from the following responsibilities of a group leader whose leads in mountaineering. पर्वतारोहण में नेतृत्व करने वाले समूह के नेता की निम्नलिखित जिम्मेदारियों में से चयन करें। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सी, डी और ई। प्रतिभागियों को अपना बैग ले जाने में मदद करें। एक उपयुक्त जगह खोजें जहां प्रतिभागी रुक सके और आराम कर सके। जो अस्वस्थ हैं उनकी देखभाल करें और समूह के लोग समूह के लिए उचित भोजन की व्यवस्था करें। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, consider the following statements about a tree. एक पेड़ के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसमें आप डेजर्ट ओक के बारे में बताना था, तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, ए, बी और सी। यह पेड़ एक आम कक्षा की दीवारों जितना लंबा होता है। इस पेड़ की छतें पानी की मेज तक पहुंचने तक अपनी ऊंचाई से लगभग तीन गुना नीचे जाती हैं। ये पेड़ अपनी सूंड में पानी जमा करते हैं। This tree grows as tall as the walls of common classroom. The roof of this tree go down nearly 30 times its own height till they reach the water table. These trees store water in their trunk. आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, an express train goes from New Delhi to Lucknow via Moradabad. The distance between New Delhi and Lucknow through this route is nearly 504 kilometre. If the train covers this distance in 7 hours, the average speed of the train is metre per second. एक एक्सप्रेस ट्रेन नई दिल्ली से मुरादाबाद होते हुए लखनऊ जाती है। इस मार्ग से नई दिल्ली और लखनऊ के बीच की दूरी लगभग 504 किलोमीटर है। यदि ट्रेन इस दूरी को 7 घंटे में तय करती है तो ट्रेन की औसत गति मीटर प्रति सेकंड है। तो इसमें आपको स्पीड फाइंड करनी थी, तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, 20 मीटर प्रति सेकंड। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, यदि आप भारत के मानचित्र पर एक सीधी रेखा खींचते हैं जो भारत की राजधानी को पश्चिम बंगाल की राजधानी से जोड़ती है, तो दक्षिण तो नई दिल्ली के संबंध में कोलकाता के स्थान की दिशा होगी। तो आपका एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, दक्षिण पूर्व, साउथ ईस्ट। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, Gregor Mendel was a monk who did experiments for 7 years on 28,000 pea plants in the garden of a monastery. He found that the pea plants have some traits which come in pairs. Select from the following the one which was not found by Mendel. Gregor Mendel एक साधु थे जिन्होंने एक मठ के बगीचे में 28,000 मटर के पौधों पर 7 साल तक प्रयोग किए। उन्होंने पाया कि मटर के पौधों में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो जोड़े में आते हैं। निम्नलिखित में से उसका चयन करें जो मेंडल द्वारा नहीं पाया गया। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। अगली पीढ़ी के पौधों में हरे और पीले दोनों रंग से बने मिश्रित नए रंग के बीज होते हैं। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, name a bird which has the following characteristics, a crown On the head and coin of the tail so many shades of blue top to toil toil. एक पक्षी का नाम बताइए जिसमें निम्नलिखित विशेषताएं हैं। सिर पर मुकुट और पूंछ पर सिक्के रूप से ऊपर से परिश्रम तक नीले रंग के इतने रंग। तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ये सारी विशेषताएं आपकी मोर की होती हैं। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, इंडिया हैज स्टेट्स, भारत में कितने राज्य हैं? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, अट्ठाईस राज्य और यूनियन टेरिटरीज एट है, केंद्र शासित प्रदेश। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, If you are traveling from Patna to Chandigarh by train taking the shortcut route, the state union territory you are not likely to pass through is. यदि आप सबसे छोटे मार्ग से ट्रेन से पटना से चंडीगढ़ की यात्रा कर रहे हैं तो जिस केंद्र शासित जिस राज्य केंद्र शासित प्रदेश से आपके गुजरने की संभावना नहीं है वह है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पंजाब। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, a group of three diseases spread by mosquitoes is. मच्छरों के फैलने वाली तीन बीमारियों का समूह है। तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, select from the following a group of three eatable which are rich in iron. निम्नलिखित में से तीन खाद्य पदार्थों के समूह का चयन करें जो आयरन से भरपूर हैं। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, आंवला, पालक, गुड़। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, एक अलग देश से एक नया छात्र अपनी कक्षा में शामिल होता है जिसमें मुख्य रूप से स्थानीय छात्र शामिल होते हैं। आप इस अवसर का उपयोग विभिन्न संस्कृतियों में प्रथाओं पर चर्चा करने के लिए करना चाहते हैं, यह महत्वपूर्ण है। तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पूर्वाग्रह और रूढ़ियों को कम करें और विविधता को महत्व दें। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following features of Zoom of Zoom app can be used to best demonstrate how can how communication can be done without speaking. Zoom app की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता का उपयोग यह प्रदर्शित करने के लिए किया जा सकता है कि बिना बोले संचार कैसे किया जा सकता है? तो इसमें आपका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, चैट में जीआईएफ। आपका एटीन क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास रचनावादी दृष्टिकोण के साथ सबसे अधिक निकटता से मेल खाता है? तो आपका एटीन का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रदूषकों की उपस्थिति की पहचान करने के लिए नदी के रंग का उपयोग करना। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सक्रिय शिक्षण में संलग्न छात्रों का सबसे अच्छा उदाहरण है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। वर्षों से वाहनों को दर्शाने वाली एक वृत्तचित्र को देखने के बाद वाहनों में देखे गए मतभेदों के कारणों पर चर्चा करें। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, विभिन्न कच्चे माल पर एक पार्ट के संबंध में एक प्रमाणिक कार्य क्या होगा? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। विद्यार्थियों से अपने डेस्क के लिए एक पेंसिल स्टैंड बनाने के लिए कहना, जिसमें वे कच्चे माल का चयन करना चाहते हैं, जिनका वे उपयोग करना चाहते हैं। आपका ट्वेंटी ट्वेंटी फ़र्स्ट क्वेश्चन आया था। आप खेल और खेल पर एक अध्याय पढ़ा रहे हैं। एक छात्र पूछता है, आप हमें ईवीएस में खेलों के बारे में क्यों पढ़ा रहे हैं? नीचे दी गई प्रतिक्रियाओं में से कौन सी ईवीएस में इस अध्याय को सीखने के दायरे की सबसे अच्छी व्याख्या करेगी? तो आपका ट्वेंटी फ़र्स्ट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। खेल सदियों से खेले जाते आ रहे हैं। खेल सदियों से खेले जाते रहे हैं और आपने अपने आसपास बहुत से लोगों को फुर्सत या काम के लिए खेल खेलते हुए देखा है। यह अध्याय आपके परिवेश को बेहतर आपके परिवेश को बेहतर ढंग से समझने में आपकी मदद करने का एक हिस्सा है। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, शाहमीर। पृथ्वी के निचले हिस्से की ओर इशारा करते हुए आपके कहने का मतलब है कि यह कोई नहीं, यहाँ कोई नहीं रहता है। उज़ैरा, यहाँ भी लोग रहते हैं, ब्राज़ील और अर्जेंटीना यहाँ हैं। शाहमीर, क्या वहाँ के लोग उल्टा खड़े हैं? ये लोग गिर क्यों नहीं जाते? उपयुक्त पाठ का उपरोक्त पाठ का उपयोग कक्षा पाँच के छात्रों को गुरुत्वाकर्षण की अवधारणा से परिचित कराने के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण शाहमीर के भ्रम को स्पष्ट करेगा? तो आपका ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ग्लोब के निचले हिस्से में एक पिन चिपका दें। पिन को विभिन्न स्थितियों से देखें। यह दक्षिणी गोलार्ध में उसी तरह है। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, for the topic sense organ which of these is a specific measurable and attainable learning objective. आपका इंद्रिय अंगों विषय के लिए इनमें से कौन एक विशिष्ट मापने योग्य और प्राप्त सीखने का उद्देश्य है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। छात्र भोजन इकट्ठा करने के लिए जिस इंद्रिय अंग पर भरोसा करते हैं उसके आधार पर जानवरों को दी गई सूची को वर्गीकृत करें। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, आप अपनी कक्षा में गोंद की एक बड़ी बोतल लेकर जाएं, बड़ी बोतल लेकर आए हैं ताकि छात्र आगामी प्रदर्शनी के लिए अपनी परियोजना परियोजनाओं के लिए उपयोग कर सकें। आपने छात्रों से कहा है कि बोतल समाप्त होने के बाद उसे बदला नहीं जाएगा और उन्हें इसे समझदारी से इस्तेमाल करना होगा। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि छात्रों को उन संसाधनों के संरक्षण पर संलग्न करने में मदद करेगी जिन्हें वापस नहीं लाया जा सकता है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा।
छात्रों को एक सामान्य रजिस्टर में लिखने के लिए कहें कि उन्होंने हर बार कितने चम्मच गोंद लिया और कब और क्यों। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is the best example of arriving at a specific conclusion using experimentation. निम्नलिखित में से कौन प्रयोग का उपयोग करके किसी विशिष्ट निष्कर्ष पर पहुंचने का सबसे अच्छा उदाहरण है? आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। यह समझना कि आप चाय के ऊपर हवा उड़ाते हैं तो एक गर्म तो एक गर्म कप चाय ठंडी क्यों हो जाती है। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following is least relevant as a hook और opening for introducing the topic of seasons. ऋतुओं के बारे में या ऋतुओं के विषय को प्रस्तुत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन हुक या ओपनिंग के रूप में सबसे कम प्रासंगिक है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। विद्यार्थियों को सैर पर ले जाना और उनसे यह वर्णन करने के लिए कहना कि आने वाले मौसम में पौधे कैसे बदलेंगे। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, सीखने का उद्देश्य छात्र संचारी और गैर संचारी रोगों के बीच के अंतर को समझेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन प्रश्न इस सीखने के उद्देश्य के लिए सर्वोत्तम परीक्षण करता है? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। सामान्य सर्दी का संचरण मधुमेह से किस प्रकार भिन्न है? आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षिका एक व्यापक रूप से स्वीकृत कंप्यूटर प्रोग्राम का उपयोग करती है जो अपने छात्रों को पृथ्वी के विभिन्न पहलुओं से सीखने सिखाने के लिए उपग्रह इमेजनरी इमेजनरी के आधार पर पृथ्वी का थ्री डी प्रतिनिधित्व प्रस्तुत करता है। पारंपरिक मानचित्र पुस्तकों की तुलना में एक निर्देशात्मक उपकरण के रूप में इस एप्लीकेशन का क्या लाभ है? तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। यह छात्रों को परिदृश्य को बेहतर ढंग से समझने में मदद करता है। आपका ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन आया था, a teacher brings two potted plants to class, rose and ginger. Which of the following topics can be demonstrated using these plants? एक शिक्षक कक्षा में दो गमले और दो गमले वाले पौधे लाता है, गुलाब और अदरक। निम्नलिखित में से कौन सा विषय इन पौधों का उपयोग करके प्रदर्शित नहीं किया जा सकता है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। पौधों में फैला बीज, सीड स्प्रेड इन प्लांट्स। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, Mister Suhas is teaching the idea of interdependence of things in the environment using examples from the community. Which of the following example is best suited teach the concept? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आटी शॉप। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।
और वीडियो को लाइक करें। आज हम टेंथ जनवरी को हुए CTET 2021 paper one के फुल थर्टी क्वेश्चंस CDP के कंप्लीट करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आप इसमें ज़रूर फोकस कीजिए, सही नहीं है पूछा गया है या सही है पूछा गया है। तो इसमें पूछा गया है सही नहीं है, वो कथन आपको बताना है। तो आपका पहले का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विकास केवल आनुवंशिकता से प्रभावित होता है।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
तो आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा अर्जन के लिए संवेदनशील काल है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रारंभिक बचपन, अर्ली चाइल्डहुड। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, डैश और डैश बच्चों के समाजीकरण के लिए माध्यमिक एजेंसियां हैं। तो आपका तीसरे का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, स्कूल धर्म, स्कूल रिलीजन। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में बच्चों द्वारा संरक्षण प्राप्त किया जाता है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मूर्त संक्रियात्मक, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, जो बच्चे ठोस परिचालन चरण में ठोस परिचालन चरण में हैं उनके लिए शिक्षकों को यह नहीं करना चाहिए। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। ऐसी समस्याएं दीजिए जिनके लिए अमूर्तन की आवश्यकता होती है। Give problems that require abstraction. आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, चार से पाँच साल के बच्चे अक्सर खुद से बात करते हैं, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार यह बात। तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। उन्हें अपनी सोच को विनियमित करने में मदद करता है, helps them to regulate their own thinking. आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, किसने इस बात पर जोर दिया कि सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ के बिना व्यक्तिगत विकास को नहीं समझा जा सकता है? तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, लेव वाइगोत्स्की।
आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक सिद्धांत के किस चरण में व्यक्तियों का तर्क है कि केवल समाज ही, व्यक्ति नहीं, यह निर्धारित कर सकता है कि क्या सही है? तो आपका एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। प्राधिकरण और सामाजिक व्यवस्था अभिविन्यास बनाए रखना, सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग ओरिएंटेशन। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, हावर्ड गार्डनर द्वारा प्रस्तावित लॉजिको मैथमेटिकल इंटेलिजेंस में निम्नलिखित में से कौन सा विवरण फिट बैठता है? तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। वैज्ञानिक रूप से मुद्दों की तर्क और जांच करके समस्याओं का विश्लेषण करने की क्षमता। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, एक प्रगतिशील कक्षा में सीखता है, तो आपका टेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। बातचीत और संवाद के माध्यम से होता है। तो आपका इलेवेंथ क्वेश्चन अजर्शन और रीज़न वाला आया था, तो आपका अभिकथन दिया गया था, गणित के शिक्षकों को कक्षा में लड़कियों से बहुत कम अपेक्षाएं रखनी चाहिए, लड़कियों में गणित को समझने की आनुवांशिक क्षमता नहीं होती है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। दोनों ए और आर गलत हैं, both A and R are false. आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, भाषाओं के संदर्भ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इस पर बल देती है। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बहुभाषावाद, मल्टीलिंगुइज्म। आपका थर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, मूल्यांकन का उद्देश्य है, तो आपका थर्टीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। सीखने की प्रक्रिया में शिक्षार्थियों का समर्थन करने के तरीकों का पता लगाएं। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following questions promotes critical thinking. निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न आलोचनात्मक सोच को बढ़ावा देता है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। शहरीकरण और वैश्वीकरण विभिन्न सामाजिक आर्थिक स्तर लोगों को प्रभावित करने वाले विभिन्न तरीकों का विश्लेषण करें। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत मतभेदों को पूरा करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। शिक्षार्थियों द्वारा उनके साथ उपयोग किए गए पिछले अनुभवों का निर्माण करें।
आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन आया था, एक समावेशी कक्षा में, तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, छात्र समान रूप से पढ़ते और विकसित होते हैं। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्रों की शिक्षा के संबंध में शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के खंड 12 द्वारा निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश की गई है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, निजी स्कूलों में आरक्षण। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सी सीखने की अक्षमता गणितीय गणना करने की क्षमता को सीधे प्रभावित करती है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, डिस्कैलकुलिया। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, inclusion of students with diverse learning needs requires, विविध शिक्षण आवश्यकताओं वाले छात्रों को शामिल करने की आवश्यकता है। आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, लचीला पाठ्यक्रम, फ्लेक्सिबल करिकुलम। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, प्रतिभाशाली छात्रों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन एक प्रभावी रणनीति है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उन्हें चुनौतीपूर्ण और उच्च क्रम के कार्य सौंपे। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, छात्रों के बीच सीखने की सुविधा प्रदान करते समय शिक्षक को निम्नलिखित में से किस रणनीति से बचना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, निष्क्रिय नकल, निष्क्रिय नकल, पैसिव इमिटेशन। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, अर्थपूर्ण अधिगम को सुगम बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन का तत्व है? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विस्तार, इलेबोरेशन। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, एक नया विषय पढ़ाना शुरू करने से पहले एक शिक्षक के लिए यह जानना महत्वपूर्ण है। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, first, second, third and fourth. बच्चे पहले से क्या जानते हैं, आमतौर पर गलत धारणाएं आयोजित की जाती हैं, विषय सीखने के लिए पूर्व अपेक्षाएं, छात्रों की पसंदीदा सीखने की शैली। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से किसको सीखने के लिए रचनावादी दृष्टिकोण द्वारा बढ़ावा दिया जाता है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पूछताछ आधारित शिक्षा, इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक विद्यार्थियों को अपनी सोच प्रक्रियाओं के बारे में सोचने के लिए कह रहा है। वह छात्रों के बीच किस तरह के कौशल विकसित करने पर ध्यान केंद्रित कर रही है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मेटा कॉग्निटिव, मेटा संज्ञानात्मक। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, the strategy to remember a long string of letters by grouping that into memorable and meaningful parts is called. तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, चंकिंग। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, लक्ष्य प्राप्त करने के लिए पहले से सीखे गए नियमों के सरल अनुप्रयोग से परे जाकर एक नए स्पष्टीकरण तैयार करना और परिणामों का मूल्यांकन इसके महत्वपूर्ण भाग हैं। आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, समस्या समाधान, प्रॉब्लम सॉल्विंग। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन अजर्शन और रीज़न वाला आया था। तो आपका अभिकथन दिया गया था, शिक्षक को विशेष अवधारणाओं से संबंधित गलत धारणाओं और छात्रों द्वारा आयोजित वैकल्पिक अवधारणाओं को अनदेखा करना चाहिए। कारण दिया गया था, भ्रांतियां अत्यंत गलत हैं और तर्कहीन चिंतन प्रक्रिया का प्रतिनिधित्व करती हैं। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, दोनों ए और आर गलत हैं। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, current psychological theories of emotion conceptualize the relation between cognitive and emotional processes as. तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, students feel motivated to learn when task is. जब कार्य होता है तो छात्र सीखने के लिए प्रेरित महसूस करते हैं। तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, उनकी वास्तविक दुनिया से जुड़ा, connected to their real world. अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें।
आज हम टेंथ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper one के हिंदी के फुल थर्टी क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, आपके शुरुआत के पंद्रह क्वेश्चन आपके गद्यांश और पद्यांश से पूछे जाते हैं। तो ये आपका गद्यांश गिवन है, आप इस गद्यांश को रीड कीजिए और फिर स्वयं इस गद्यांश से पूछे गए सभी प्रश्नों के आंसर्स निकालने का प्रयास जरूर कीजिएगा। तो आपका इस गद्यांश से जो पहला प्रश्न पूछा गया था वह है, उपहार की सार्थकता किस पर निर्भर करती है?
तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जब उपहार दिल से सही समय पर सही व्यक्ति को दिया जाए। आपका सेकंड क्वेश्चन पूछा गया था, जीवन में कर्म किससे प्रेरित होने चाहिए? तो आपका सेकंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सत्य से। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए मैक्सिमम सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को विजिट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। आपका थर्ड क्वेश्चन इस गद्यांश से पूछा गया था, समय को सम्मान देने से तात्पर्य है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, समय का सदुपयोग करना। आपका फोर्थ क्वेश्चन इस गद्यांश से पूछा गया था, ऐसा कोई नहीं जिसने इस संसार में अच्छा किया हो और उसका अंत बुरा हो, के संदर्भ में कौन सा वाक्य सही है? तो आपका फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अच्छे कार्य का फल सदैव अच्छा होता है। आपका फिफ्थ क्वेश्चन इस गद्यांश से पूछा गया था, धर्म शब्द में एक प्रत्यय लगने पर शब्द बनेगा। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, धार्मिक। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन पूछा गया था, किस प्रकार के कर्म हमें आनंद की अनुभूति देते हैं? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जिनसे समाज के हित साधते हों। आपका सेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, स्वयं को कर्म के लिए साध लेना से तात्पर्य है। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, कर्म करने के लिए सदैव तत्पर रहना। आपका एट्थ क्वेश्चन इस गद्यांश से पूछा गया था, उपहार का समानार्थी नहीं होगा। तो आपका एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सम्मान। आपका नाइन्थ क्वेश्चन इस गद्यांश से पूछा गया था, अनुभूति शब्द का विग्रह है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अनु प्लस भूति। तो दोस्तों, यहाँ पर आपके गद्यांश से पूछे गए सभी प्रश्न समाप्त हो जाते हैं। तो आप इस गद्यांश को जरूर ही रीड कीजिएगा और सभी प्रश्नों के उत्तर स्वयं ही निकालिएगा और चेक कीजिएगा कि आपके कुल कितने प्रश्न के उत्तर सही निकले। आपका अब पद्यांश दिया गया था तो आप इस पद्यांश को रीड कीजिए और फिर स्वयं आंसर्स निकालिएगा। तो आपका ये गद्यांश मनमोहनी से लेकर वह देश कौन सा है तक है। तो आपका इस पद्यांश से जो पहला क्वेश्चन पूछा गया था वह है, भारत देश की प्राकृतिक रचना पर गर्व करने का क्या कारण है? तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। यहाँ की प्राकृतिक रचना विविधता के संदर्भ में बहुत समृद्ध है। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, नदियाँ जहाँ सुधा की धारा बहा रही है, सुधा की धारा से क्या आशय है? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, नदियों में बहता जल अमृत समान है। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन इस पद्यांश से पूछा गया था, काव्यांश की कौन सी पंक्ति का भाव है कि यहाँ तरह तरह के सुगंधित फूल सदैव खिले रहते हैं? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, जिसके सुगंध वाले सुंदर प्रसून प्यारे। आपका थर्टींथ क्वेश्चन इस पद्यांश से पूछा गया था, जिसके अनंत धन से धरती भरी पड़ी है, इस पंक्ति का भाव है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जिसकी धरती बहुत ही उपजाऊ है। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन इस पद्यांश से पूछा गया था, चालीस कोटि भाई सेवक सपूत जिसके, पंक्ति में चालीस करोड़ जनसंख्या का ही उल्लेख क्यों हुआ है? तो आपका फोर्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, रचनाकार ने जिस समय रचना लिखी उस समय इतनी ही संख्या थी। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन पूछा गया है, रत्नेश का संधि विच्छेद है। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, रत्न प्लस ईस, यहाँ पर आपकी गुण संधि है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके पूछे गए पद्यांश से सभी प्रश्न समाप्त हो जाते हैं और गद्यांश और पद्यांश के सभी पंद्रह प्रश्न भी समाप्त हो जाते हैं। तो दोस्तों आप ये गद्यांश पद्यांश जरूर रीड कीजिएगा और फिर और सभी के उत्तर स्वयं जरूर निकालिएगा और चेक कीजिएगा कि आपके इन पंद्रह प्रश्नों में से कितने उत्तर आपके सही निकले। आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, आपने अभी हाल ही में एक नए शब्द का प्रयोग किया, आपका एक शिक्षार्थी उसे सुनकर अपने एक वाक्य में उस शब्द का प्रयोग करता है। आप उस शिक्षार्थी की प्रशंसा करते हैं कि उसने संदर्भ में शब्द का प्रयोग किया। यह भाषा अर्जन युक्ति सर्वाधिक रूप से डैश का निरूपण करती है। तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, स्किनर के सीखने के सिद्धांत। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, लिखना सिखाने के लिए नीचे दिए गए चरणों को विशिष्ट शिक्षा शास्त्रीय क्रम के प्रस्तुतिकरण हेतु क्रम से लगाइए। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड।
आपका एटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, शब्द दीवार शब्दों का समूह है जिसे कक्षा कक्ष की दीवारों पर बड़े आकार के अक्षरों में लिखा अथवा पेंट किया जाता है कि वह साफ साफ नजर आ सके। निम्नलिखित में से कौन सा साक्षरता संप्रत्यय या कौशल इस शब्द दीवार के उपयोग से पढ़ाने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, मूल शब्दों को समझना। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस आगे भी मिलते रहेंगे। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, डैश पठन का सार तत्व है। तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अर्थ। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन पूछा गया था, ग्रेस अपने शिक्षार्थियों को पॉडकास्ट सुनने और कहानी को आरेख के रूप में प्रस्तुत करने के लिए कहती है। यह गतिविधि शिक्षार्थियों को उनकी डैश के संवर्धन के लिए सबसे कम अवसर प्रदान करती है। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, कल्पना शक्ति। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षार्थियों को संक्षेपण के शिक्षण में सर्वाधिक उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। इस कहानी का शीर्षक क्या होगा? आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन पूछा गया था, कविता पढ़ने के उपरांत निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न शिक्षार्थियों द्वारा अनुमान लगाने को सर्वाधिक रूप से शामिल करना है? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। क्या कवि द्वारा कविता को दिया गया शीर्षक संगत है? आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा लेखन अभ्यास शिक्षक द्वारा आधार प्रदान करने का एक अच्छा उदाहरण है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। शिक्षार्थियों को उनके वाक्य या विचार का प्रारंभ करने के लिए शुरुआती वाक्य उपलब्ध कराना। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सा शिक्षार्थियों को परसर्ग प्रकरण का आगमन विधि से पढ़ाने के उपागम का अनुमान करता है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। शिक्षार्थियों को वाक्यों के अनेक उदाहरण देना और उनसे नियम निकालने के लिए कहना। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया था, एक रणनीति के रूप में आप बहुभाषिकता से क्या समझते हैं? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, शिक्षार्थियों की भाषा का प्रयोग करना। आपका ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन पूछा गया था, काल के भेदों को सीखने पर आधारित पाठ या आकलन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त आकलन प्रश्न है?
वह कल बहुत तेज डैश। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। सामान्य वर्तमान काल के रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पूछा गया था, शिक्षार्थियों द्वारा जिस तरह के, जिस तरह से सीखने का कार्य किया जाता है उनके विभिन्न उदाहरणों का एकत्रीकरण कीजिए और उनका रिकॉर्ड रखना डैश कहलाता है। तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, पोर्टफोलियो आकलन। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए मैक्सिमम सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं, तो आप इस यूट्यूब चैनल को विजिट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पूछा गया था, हिंदी शिक्षा की एक सामान्य विशेषता है प्रामाणिक पाठ्य सामग्री का प्रयोग करना। निम्नलिखित में से कौन सा प्रामाणिक पाठ्य सामग्री के उद्देश्य को सबसे कम पूरा करता है? तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सौ नियमों की नियमावली। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन पूछा गया था, एक्स एक ऑनलाइन उपकरण है जो नए शब्दों, उनके अर्थ, उच्चारण और वाक्य में प्रयोग का एक समुच्चय उपलब्ध करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कौशल इस ऑनलाइन उपकरण के प्रयोग द्वारा निर्मित किया जा सकता है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, दी गई पाठ्य सामग्री को प्रवाहपूर्ण पढ़ना। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन पूछा गया था, जब नौ वर्ष मनाने पर एक अनुच्छेद लिखने के लिए कहा जाता है तब एक शिक्षार्थी इस प्रकार लिखता है, मित्रों को आमंत्रित किया, केक लाया, सजावट, पेय जलपान, माता पिता, गुब्बारे फुलाए, मैंने सजाया। अब आप शिक्षार्थी को अनुच्छेद लेखन के किस चरण पर सर्वाधिक ध्यान देने के लिए कहेंगे? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मसौदा तैयार करना। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस आगे भी मिलते रहेंगे, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कम से कम एक दोस्त को शेयर ज़रूर कीजिएगा जिससे इस यूट्यूब चैनल को बूस्ट मिलेगा। So please subscribe this YouTube channel and video को लाइक ज़रूर कर दिया करें। Thank you for watching the videos.